हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका अपने चैनल आस्ट क्लास में तो हम यहाँ पे लाइव आ चुके हैं आप लोग भी लाइव आजिए ताकि आज का क्लास शुरू किया जाए और आज के इस क्लास में जो भी हार बोड ने ओफिस्यल मॉडल पेपर जारी किया है उसी को हम लो को लाइक नहीं कियें तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कर दिजे और देखिएगा आप लोग मॉडल पेपर में का सभी कोसन एकदाम आप लोग आराम से बना दिजेगा तो चलिए आप लोग जल्दी जल्दी यहाँ पे लाइव आजिए आज का क्लास काफी महत प आज का क्लास बहुत ही धाकड होने वाला है और एक बात है यहाँ पी की जो हम पढ़ाए हैं बिल्कुल वही वही कोसन आया है जब आप लोग स्वाल किजिएगा एकदाम आराम से आप लोग 80 में से 80 आप लोग यहाँ पे बना सकते तो जल्दी जल्दी आजिए और जल्द परसेंट यहाँ पर आपको सही आंसर बताया जाएगा चलिए जल्दी से एक बर आप लोग यहाँ पर वीडियो को लाइक कर दीजें बहुत ही बढ़िया और एकदाम बढ़िया से एकदाम पढ़ेंगे बाबू और इससे आपको पता चलेगा कि जो हम पढ़ाए हैं वह आ पर पढ़ाया हुआ बबू आना चाहिए अब देखिए आपके फाइनल बूर्ड परिक्षा हमें भी 80 objective प्रस्ण रहेगा जिसमें से आपको क्या करना है 40 objective प्रस्ण बनाना है और 24 यहाँ पर लगुतरिया प्रस्ण रहेगा जिसमें से आपको 12 बनाना है और 6 आपका निर्देश दिया गया है इसको आपको क्या करना है काफी इची तरीके से यहाँ पर पढ़ लेना है यहाँ पर देखे लिखा गया है खंड और सेक्षन और एक से लेकर असी तक वो तुनिस्ट परशन है जिसमें से केवल आपको 40 अब्जेक्टी परशनी बनाना है असी आप लोग बढ़ा लीजेगा आपको एकदम किलियर दिखाई देगा और आज आपको पता चलेगा कि जो आपकी यह सर पढ़ा रहे हैं बिल्कुल वही आ रहा है आपके फाइनल बोड परिक्षा में यह आप लोग सॉल्व करके देख लिजेगा और यह हमारा ग्रांटी य पेले भी बोल रहे थे कि हमारा पढ़ाया हुआ ही आएगा और एकदम हंडीड परशेंट हमारा पढ़ाई हुआ है अब यहाँ पर हम स्वालव करते हैं फेला important कॉशन है कि निमनांकिद में से कि इसका अपरतनांघ सबसे अधिक होता है जल्दी से इसका आप लोग आंसर बता दीजें तो किसका आपरतनांग का अधिक होता है बबु कई बार हम आपको बताएं हैं कि जो हीरा होता है इसका आपरतनांग सबसे अधिक होता है बी वाला आंसर बिल्कुल इसे हो जाएगा और ये भी बताये थे कि हीरा का अपरतनांग कितना होता है तो 2.4 होता है ये एकदम हम आपको details में बताएं हैं, आपको यहाँ पर याद होना चाहिए, और देखिएगा बिल्कुल जो हम पढ़ाएं, बिल्कुल वही वही यहाँ पर एकदम question आया, अब यहाँ पर हम दूसरा question लगा देते हैं, दूसरा question आप लोग solve किजें कि ओतल दरपड की focus दूरी हो सभी question हम आपको पढ़ाएं, आप लोग यहाँ पर देखके अंदाजा लगा सकते हैं, यहाँ पर हम सभी question क्या कर दियें, पढ़ा दियें, अगला question देखिए, यह भी question हम आपको पढ़ाएं कि lens के मुख्ये forces की संख्या कितनी होती है, कई बार हम आपको बताएं हैं, बी व तो उसी में बताये थे कि एक डॉक्टर है उसके यहां पे सर पे दरपण बांदा है और यहां पे लाइट जल रहा है उसको गले को देख रहा है कल ही हम आपको पढ़ाये थे बाबू तो यहां पर देखे दाढ़ी बनाने में किस दरपण का प्रियोग होता है तो ओतल बड़का उपयोग हम लोग चिकित सा छेत्र में भी करते हैं सभी कोसन हम आपको पढ़ा दी है अगला कोसन देखिए यह भी कल कोसन हम आपको पढ़ाये थे कि आउटल दरपढ की फोकस दूरी F और बकरता 3 ऑर में क्या समन्द होता है तो बाबू जो फोकस दूरी होता है बक्रता तरी जिया क्या आधा होता है यानि F बॉराबर क्या होता है R by 2 होता है यह सभी कोसन हम आपको पढ़ाए हैं बिल्कुल एकदम 100% हम आपको यहाँ पढ़ाए हैं यहाँ पे right answer क्या हो जाएगा बबू F बॉराबर R by 2 यानि यहाँ पे C वाल आंसर क्या हो जाएगा बिलकुल इसे हो जाएगा समझ में आ रहा है बहुत ही बढ़िया अगला कोसन यहाँ पे देख लिजे अगला कोसन यहाँ पे 6 नंबर कि निमनलीखित में से किसे अभिसारी लेंस कहते है ये भी कल हम आपको पढ़ाए थे कि नि को आप सारी लेंस कहते हैं तो इसे भी साथ में आपको क्या रखना है याद रखना है बहुत ही बढ़िया सभी बच्चों का यहाँ पे आंसर आना चाहिए और सभी कोसन हम आपको पढ़ा चुके हैं इसमें ऐसा कोई कोसन नहीं है जो हम आपको नहीं पढ़ाए हो अगला क कोशन यहाँ पर देखिए अगला कोशन यह भी हम आपको पढ़ाएं कि दिरिश्से परकास में किस वड़ का तरंग दर्ध नियूंतम होता है अब यहाँ पर आपको बताने कि वड़ का मतलब क्या होता है रंग होता है यानि किस रंग का तरंग दर्ध बाबु नियूंतम होत वाबू हम आपको पढ़ा दिया हैं बस अगर आप लोग मन से पढ़े होंगे तो यह सभी मैं बाएंँ हात का खेले एकदम आप लोग फटा-फट यहां पे सभी को शन आप लोग आते हैं बबू तो ये परकास के अपवर्तन के कारण से टीम टीम आते हुए नजर आते हैं यहाँ पे बी वाला आंसर क्या हो जाएगा बिलकुल इसे हो जाएगा बहुत ही बढ़िया सभी बच्चे एक बार आप लोग जूड़ जाएए और वीडियो को एक बार लाइक कर दीजे अपने दोस्तों के पास जादा से जादा सेर कर दीजे ताकि यह सभी कोसन आपको इकदम 100% समझ में है और यह सभी कोसन हम आपको पढ़ा चुके है जो भी बच्चे हम से पढ़त साथ में हम आपको यह भी बताये थे कि निर्वात में परकास की चाल कितना होता है बबु तो तीन लाग किलोमेटर पर सेकेंड होता है इससे आपको याद रखना है अगला कोसन यहाँ पर कोसन देखिए 10 नंबर कोसन है कि परकास के अपवरतन के नियम है यह भी हम बबु आपको बताये थे कल ही बताये थे कि परकास के परावरतन के कितने नियम होते है और परकास के अपवरतन के कितने नियम होते है दो नियम होते है और परकास के परावरतन के भी कितने नियम होते है तो परकास के परावरतन के भी दो ही नियम होते है यह सभी कोसन हम आपको अगला कोशन देख लिए अगला कोशन यहाँ पर 12 नंबर की जलता हुआ मुमवत्ती बदलता है अब यहाँ पर आपको बताना की जो जलता हुआ मुवत्ती होता है ये किसको बदलता है तो ये रसाइनी कुर्जा को क्या करता है परकास उर्जा में बदलता है जो मंबत्ती होता है ये रसाइनों से मिलकर बना होता है और ये क्या होता है कि रसाइन जलता है और इससे क्या निकलता है बाबु हम लोग का परकास निकलता है तो ये क्या करता है रसाइनी कुर्जा को परकास उर्जा में बदलता है बी वाला उप्सन यहाँ पर बिल्कुल इसे जाएगा बहुत ही बढ़ियाँ एक बार आप लोग दबा के लाइक कर दीजे हम आपके लिए इतना मेहनत किया है बाबू और सभी कोसन एकदम लड़ गया है जितने बच्चे हमारे प्यारे बच्चे पढ़ते होंगे एक बार आप लोग सभी लोग जुड़ जाएए और देख लिजे कि हमारा पढ़ाया हुआ आया है कि नहीं आया है आप लोग सभी कोसन एकदम 100% आप लोग बना लिजेगा यह हमारा गरांटी है और पढ़ाया हुआ बबु आ गया है अगला कोसन देख लिजे अगला कोसन है कि एक बिधुत सेल के धारा प्राप्त करने के लिए आंतर का मान बिधुत मान यहाँ पे बिधुत वाहक बलकी तुलना में होती है अब यहाँ पे आपको बताना है यहाँ पे देखे क्या है कि कि किसी बिधुत सेल के धारा प्राप्त करने के पर इसके सीरो के बीच के बिधुत वाहक बलकी तुलना में क्या होता है यह आपको बताना है अगर मान लिजे दो ओम और यहाँ पे चार ओम अगर आप लोग स्रेडी करम में जोड़ते हैं तो यह क्या होगा दो और और चार ओम कितना हो जाएगा यह छे ओम हो जाएगा अगर यही अगर आप लोग समनांतर करम में जोड़िएगा तो यह एक बटा दो होगा एक बटा चार होगा और यह क्या हो जाएगा कम हो जाएगा यानि अगर आपको परतिरोध को बढ़ाना है तो आपको किस में जोड़ना पड़ेगा स्रेडी करम में जोड़ना पड़ेगा बी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही से हो जाएगा अगला कोसन देख लिजे अगला कोसन य बाबु यहां पर किसका परियोग होता है तो नरम लोहा का परियोग होता है कई बार बता हैं बी वाल आंसर विल्कुल इसे हो जायेगा और जो बाबु अस्थाई चुम्बक होता है यह भी हम आपको बता और कौन सी किरिया पूरी होती है बाबू, तो ना भीकिया भी खंडन होता है, इससे आपको याद रखना है, यह वाल आंसर यहाँ पे बिलकुल ही से हो जाएगा, अगला कोशन देख लिजे, अगला कोशन बाबू, यह कल ही पढ़ाये थे, बाबू, अगर कल वाला जो physics का य यह आपको बताना है, तो देखिए, जो सौर उर्जा होता है, यह परकास उर्जा को क्या, यहाँ पर देखिए, सौर उर्जा को सीधे बिधू तूर्जा में बदलने वाली युक्ति है, तो कौन है बाबू, सौर उर्जा को बिधू तूर्जा में कौन बदलता है, तो सौ और सेल बदलता है, इसे आपको याद रखना है, अगला कोशन देखिए, अगला कोशन है कि पवन बिधुत जनितर में, पवन की चाल कम से कम कितना होना चाहिए, तो 15 किलोमीटर परती घंटा होता है, इसे आप लोग याद भी रखे होंगे, कि सभी सर लोग पढ़ाते हैं, क 15 किलोमीटर परती घंटा होता है, लेकिन इसमें 15 नहीं दिया है, लेकिन 12 से 14 किलोमीटर परती घंटा दिया है, तो इसी पर आपको क्या लगाना है, ठीक लगाना ही, यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, 12 से 14 यहाँ पर क्या हो जाएगा, किलोमीटर परती घ ग्णा ये क्या हो जाएगा यहां पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा समझ में आ गया बहुत ये बढ़िया अगला कोशो new यहां पर सेगन रूख जाएं, इनमें से आपको कोई नहीं टीक करना है, क्योंकि यहां पे दिखिए 25 बीधु जनीतर को चलने के लिए कम से कम चाल कितना होना चाहिए, तो 15 km परती घंटा से कम होना चाहिए 15 km परती घंटा से अधिक होना चाहिए लेकिन यह क्या है यहाँ पे 15 km पर दिघंटा से कम है तो यह option यहाँ पे नहीं होगा यहाँ पे आप लोग D option कीजेगा इन में से कोई नहीं यहाँ पे D वाला option क्या हो जाएगा बिलकुल ही से हो जाएगा इस पे यह वाला आप लोग टी कीजेगा 15 km पर दिघंटा से अगर क पॉन बिधुत चनितर बाबु क्या हो जाएगा नहीं चलेगा यहां पे बिल्कुल यहां पे 15 वाला क्या हो जाएगा बिल्कुल सही हो जाएगा और यह हम आपको पढ़ाए भी है अगला कोशन यहां पर देखिए कि सेल का बिधुत वाहक बल होता है यह क्या होता है तो सेल क काई आवेस पर लगाया गया बल होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर ए वाला उप्सन क्या हो जाएगा बिल्कूल इसे ही हो जाएगा चलिए अगला कोशन यहाँ पर देख लिजे अगला कोशन यहाँ पर दिखे 20 नंबर कोशन है कि घरेलू बिधूत परिपत में म अर्तियावरती धारा होती है और यह 220 भूल्ट पर होती है इसे आपको याद रखना है सभी कोशन बाबु हम आपको पढ़ा चुके हैं ऐसा नहीं है कि कोई कोशन हम आपको नहीं पढ़ा है अगला कोशन देखे 21 नंबर की वड़ विछेपड और संभाव है अब यहाँ प इसे आपको याद रखना है यहाँ पर डी वाला ओप्सन क्या हो जाएगा बिल्कुल इसे हो जाएगा बहुत ही बढ़ियां अगला कोशन यहाँ पर देख लिजे अगला कोशन है 22 नंबर की वायू में रखा एक कांच प्रिज्म से अपवरतन कोड को मोड देता है अब यह कोशन आपको यह बनाने collaborative बनाने आना चीए बबू इस पे का हम आपको कई कोशन बताएं हैं यहाँ पर देखे जिस भी रसायनी कभी किरिया में oxygen जूटता है उसके क्या कहते हैं उपचैन कहते हैं और Nederland में क्या हो रहा है बबू OXYG Milliarden जूट जा रहा है तो इसे हम क्या होगा कि जो सर पढ़ाते हैं बिल्कुल वही आता है यहां पर देखे खाने वाले सोडा का रसाइनिक सूतर होता है खाने वाला सोडा को क्या बोलते हैं बाबु सोडियम बाइकार्बोनेट बोलते हैं और सोडियम बाइकार्बोनेट का बाबु रसाइनिक सूतर क्या होत देखिए अगला कोशन वाबू ये कोशन हम आपको कई बाड़ पढ़ाएं कि कमरे के तरह पर द्रौ अवस्था में हो रहने वाली धातू है कौन सी धातू है जो कमरे के ताब पर द्रौ के अवस्था में रहती है तो पारा एक ऐसी धातू है जो बाबू की कमरे के ताब पर ब्रोव अवस्था में पाई जाती है बी वला अंसर बिल्कुल इसे हुजाएगा और इसी में बबु हम अधातू का भी बताये थें कौन ऐसा अधातू है जो कमरे किताब पर द्रोव के रूप में पाये जाता है बबु तो ब्रोमीन पाये जाता है इसे आपको याद रखना ह सभी कोसन हम आपको पढ़ा दिया है अगला कोसन देखिए 26 नंबर कि आवर्त सार्णी के सुन्य समू का ततो कौन है अब इसमें आपको बताना है कि आवर्त सार्णी में सुन्य समू का ततो कौन सा है बबु तो सुन्य समू का कौन सा ततो है बबु हिलियम है इसे आपको य आया हे की नहीं आया है एकदाम हू बहु बाबु एकदाम कोस्टन आ गया है जीतना हम आपको कोस्टन पढ़ाये, बिल्कुल आफ लोग आख मूध के भी आप लोग बनाना चाहेंगे तो बिल्कुल आप लोग बना सकते हैं, असी में से नहीं तो आप लोग 75 पलस आप लोग कोशन बना सकते हैं यह हमारा गरांटी है जीतना पढ़ाये हैं बिलकुल एकदम भू बहू आया हैं बस एक बार आप लोग पढ़ लिजे इसके बाद मैथ का सोलूसन होगा तो मैथ भी आप लोग क्या कर लिजेगा काफी मिलेगा कि सोडियम कार्बनेट को जलिया में मेथिल औरेंज का बिलीन मिलाने पर विलियन का परिवर्तित होकर कैसा हो जाता है तो पीला हो जाता है बाबु जब हम आपको कोशन बैंक पढ़ा रहे थे तो इसमें ये कोशन बैंक में आया हुआ था और इसमें देखिए यही तो फायदा है कोशन बैंक पढ़ने का इसमें कोशन बैंक का 60-70% इसमें कोशन एकदम हो बहु है अगला यहाँ पे कोशन देख लीजे अगला कोशन यह भी हम आपको बता हैं बाबू कि गलोबल वार्मिंग के लिए उतरदाई गैस कौन सा है तो गलोबल वार्मिंग के किये 29 नमबर प्रशने की गंधक यानि सलफर का परमाडू संख्या होता है तो बाबू यहाँ पे दिखे गंधक यानि सलफर का परमाडू संख्या कितना होता है 16 होता है यह भी हम आपको पढ़ा दिये यहाँ पर D वाला आंसर बिल्कुल इसे हो जाएगा और केल्सियम का आपको बताये थे केल्सियम का कितना होता है 20 होता है तो अगर यह सलफर अगर मॉडल पेपर में आ गया तो केल्सियम आपका फाइनल बोड परिक्षा में आ जाएगा बिल्कुल आप लोग यहाँ पे ध्यान से देख लीजे बाबू सभी को सन हम आपको पढ़ा दिये तीस आयनित होता है क्या होता है बाबू यह आयनित होता है इसलिए जो आमल होता है यह बिधुद का क्या करता है सुचालक करता है यहाँ पर क्या हो जाएगा यहाँ पर दिखी यहाँ पर यह यह वाला आप्सन यहाँ पर क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर A वाला आंसर क्या हो जाएगा बिल्कुल ही सही हो जाएगा सर, model paper का question final exam में आता है model paper का बबु नहीं आएगा लेकिन इसी अधार पर आएगा कोई बोलेगा कि यही question एकदम final board पर रिक्षा में आजाएगा तो बिल्कुल नहीं है इसमें से एक दो question आएगा जादा नहीं आता है एक दो question आता है यह model paper इसी लिए बबु आपको पढ़ाया जा रहे ताकि आपको यहाँ पर पता चले एक तो आपको teacher का पता चलेगा कि कौन teacher पढ़ा रहा है जिसका पढ़ाया हुआ लडर है तो आप लोग देख रहे हैं अगर science हम आपको पढ़ाये हैं तो science आप लोग आराम से असी में से आप लोग 75 पलस आप लोग आराम से ग्रांटी है और teacher का अभी बाबु आपको पहचान में याएगा कि किसका हुआ पढ़ाया हुआ लडर है और किसका पढ़ाया हुआ नहीं लड़ रहा है और math पढ़ाएंगे तो math देखिएगा आप लोग कितना math से आपको डर लगता है ना math आप लोग देखिएगा कितना जल्दी-जल्दी हम से पहले हमारा पढ़ाया वो चेला हम से पहले यहां पे solve करके दिखाएगा अगला कोश अधिकतर धातू की उक्साइड होती है बबु हम आपको बताये थे कि धातू की उक्साइड कैसी होती है तो धातू की उक्साइड होती है कई बार हम आपको पढ़ाए है और जो धातू होते हैं उनकी उक्साइड कैसी होती है तो धातू के बबु जो उक्साइड होते हैं वो लिया होते हैं, समी कोसन हम आपको पढ़ा दिया है अगला कोसन यहाँ पर दिखे की सोने में निमनलीकित में से कौन सी धातू मिला कर मिस्ड धातू तयार की जाती है अब आपको पता है कि जो सोना होता है सोना से हम लोग गहना नहीं बना सकते हैं अभूसन नहीं बना सकते हैं तो बबू सोना में क्या मिलाते हैं तो हम आपको बोले हैं कि 22 करेट यहाँ पे सोना लिया जाता है और 2 करेट क्या मिला जाता है तो यहाँ पे चांदी तो नहीं है लेकिन तामबा है तो यहाँ पर कॉपर क्या हो जाएगा सोना में क्या मिलाया जाता है बबू कॉपर मिलाया जाता है यहाँ पर क्या हो जाएगा बिलकुल इसे हो जाएगा अगला कोशन देखिए ऐसा कोशन ये तो नहीं लेकिन इसी पे हम कोशन आपको समझाये थे यहाँ पर देखिए NA CL है और यहाँ पर AG NO3 है यह दोनों आपस में अभी करिया कर रहा है तो जो यह AG है यह AG क्या कर रहा है इसका CL को ले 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 रहा है और NA को विस्थापित कर रहा है और जो यह NO3 है यह क्या कर रहा है बाबु जो NA है यह क्या कर रहा है कि AG से यहाँ पर विस्थापित करके यहाँ पर NO3 के पास चला जा रहा है यानि ये क्या कर रहे है दोनों आपस में क्या कर रहे है विस्थापित कर रहे है तो ये कौन सा अभी करिया होगा बाबू तो ये दूई बिस्थापन होगा क्योंकि दोनों आपस में क्या कर रहे है दोनों ततों आपस में क्या कर रहे है विस्थापित कर रहे है तो ये क्या ह हो जाएगा दूई भी स्थापन अभी किरिया हो जाएगा अगला कोशन देखे यह हम आपको बताएं है कि सिलिकन क्या है यहाँ पर आपको बताना है कि सिलिकन क्या है यहाँ पर सी वाला आंसर क्या हो जाएगा बिल्कुल इसे हो जाएगा अगला कोशन देख लिजे अगला क यानि जो अस्ठक प्राप्त की कर लिये होते हैं बबु उसको क्या कहते हैं हम लोग तो उत्कृिष्ट गैस कहते हैं क्या कहते हैं बबु नोबेल गैस कहते हैं और ये किसी अन्य ततो से अभिक्रिया नहीं करते हैं इसे हम लोग क्या बोलते हैं निस्क्रिया गैस भी बोलते है यहां पे आपको रासाइनिक यहां पर सूतर बताना है तो जल्दी से इसका आप लोग बता दीजिए कि खगडिया का रासाइनिक शूतर क्या होता है अगला कोछन देख लिजे अगला कोछन यहां पर 37 नमबर है कि निमनांकित में से सबसे अधिक अमलिय ओक्साइड है अब इसमें से आपको बताने कि कौन अमलिय ओक्साइड है तो बाबु अमलिय ओक्साइड कीसे होता है तो जो आधातू होता है आपको पता है कि जो आधातू होता है इसका Oxide कैसा होता है, अमलिय होता है, यहाँ पे Calcium क्या है, धातू है, Magnesium धातू है, Sodium धातू है, लेकिन यहाँ पे SO2 क्या है, यह धातू नहीं है, तो इसका जो Oxide होगा, यहाँ पे यह वाला Option बिल्कुल हिसे हो जाएगा, और इन लोगों का क्या है, बबु यह धातू है, तो इन लोगों का चारिया Oxide होगा, क्या होगा, इन लोगों का चारिया Oxide होगा, बहुत बढ़िया, अगला कोशन यहाँ पे देख लिजिए, 38 नमबर कोशन थोड़ा सा हाड़ पूछा गया है, कि निमने लिखित में से कौन Elkine है, तो बबु इसमें Elkine कौन है, तो C2H2 क्या है, बबु इलkine है, यहाँ पे C वाला Option क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही से हो जाएगा, कौन सांसर से होगा, तो C2H2 क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही से हो जाएगा, अब 49 नमबर कोशन देखिए, कि C3O और यहाँ पे क्या है, C2H5 का IUPAC नाम क्या है, तो यह हम आपक को कोशण बेंक में पढ़ाये थे, अगर आप लोग कोशण बेंक बहुत ही बढ़ियां तरीके से पढ़ ओंगे तो यह आप बता सकते हैं, यह क्या है बबु, मेठोकसी इथेन है, क्या है बबु, इसका IOPSC नाम क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही से हो जाएगा, अगला कोश अगला कोशन यह हम आपको कई बार बता हैं कि निमनलिकित में से कौन से योगी का इंधन के रूप में इस्तमाल किया जा सकता है अब यहां पर आपको बताना है कि इंधन के रूप में किसका इस्तमाल किया जाता है तो बाबू एथेनॉल का ओपयोग गिया जाता है आप लोग अगर सभी पे टिक कीजिएगा तो गल्त हो जाएगा कौन सा यहाँ पर अल्कोहल है जिसका ओप्योग हम लोग किसमे करते हैं इंधन के रूप में तो एथेनॉल है आपको याद रखना है क्या आपको टीक करना है जब पढ़ा रहे थे तब ही हम आपको बताया थी कि सब पे आपको टीक नहीं करना है नहीं तो टीक किजेगा तो यहाँ पे गलत हो जाएगा आपको याद रखना है कोशन बैंक जब हम आपको पढ़ाये थे तो ये भी कोशन हम आपको पढ़ाये थे अगला कोशन देख लिजे अगला कोशन यहाँ पर देख लिजे अगला कोशन यहाँ पर देख लिजे 42 नंबर कोशन है कि धोबिया सोडा का रसाइनिक सुत्र क्या है अब यहाँ पर देखिए जो धोबिया सोडा होता है नहीं जो धोने वाला सोडा होता है इसके लिए हम एक आपको ट्रिक बताए थे ट्रिक जब हम आपको बताएंगे तब आपको यहाँ पर याद जाएगा कि बोले थे कि कपड़ा धोने में कितना बल्टी पानी लगता है त तो दस बलती पानी लगता है, तो इसमें 10 की समें है बाबू, तो इसमें है, तो NA2CO3 into 10H2, जब पढ़ाये थे हम आपको बताये थे, यहाँ पर एवाला आंसर क्या हो जाएगा, बिल्कुल ही से हो जाएगा, कौन सांसर से होगा, एवाला आंसर यहाँ पर बिल्कुल ही से हो अगला कोसन देख लिजे, अगला कोसन ये भी हम आपको बता है, बाबू की जो अमल राज होता है, इसमें सांद्र HNO3 और यहाँ पर सांद्र HCL का अनुपात क्या होता है, तो जो सांद्र HNO3 होता है बाबू, यह एक के अनुपात में होता है, और जो हाइडरो कॉलोरी का होता है, यह तीन के अनुपात में होता है, तो इसी के अनुपात में पूछा है, तो एक अनुपात 3 क्या हो जाएगा, आपका राइट अनुपात 1 होता है, लेकिन यहाँ पर घुमा दिया है, पहले यहाँ पर HNO3 दिया है, उसके बाद यहाँ पर HCL दिया है, तो बाबू क है इसे आपको याद रखना है अगला कोशन देखिए चुवालिस नंबर भी कोशन हम आपको पढ़ाये थें कि किसी अभिकिरिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहते हैं तो किसी अभिकिरिया में जो पदार्थ भाग लेता है उसे क्या कहते हैं अभिकारक कहते हैं और जो पदार्थ अभी किरिया के फल सोरो बनता है, उसे क्या कहते हैं, उत्पादक कहते हैं, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है, सभी कोशन हम आपको बता चुके हैं, और ये देखिए, बोड के द्वारा ये कोशन रिपीट हो चुका है, इसमें आप लोग ध्यान से दिखिएगा कि निमनलिकित में से कौन अमलिय ओक्साइड है, तो अमलिय ओक्साइड कौन होगा, एसो टू होगा, ये बोड के द्वारा ही रिपीट हो गया है, तो इसको आपको टेंसन नहीं लेना है, अगला कोशन देख लिजिए, अगला कोशन ये भी हम आपको कि निमनलिकित में से कौन सा पदार्थ जलिय घुलक को, यहाँ पर देखे लाल लिटमस पत्र को नीला करता है, अमल करता है, इसे आपको याद रखना है, और लिटमस पत्र का उप्योग कहां पर होता है, तो अमल और च्छार का पता लगाने में किया जाता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है अगला कोसन दिखिए अगला कोसन ये भी हम आपको बढ़ाएं कि स्वास्त सरीर का पी एच मान होता है यानि जो स्वास्त सरीर होता है इसका पी एच परास जो होता है ये कितने के बीच में कारे करता है तो बाबु पी एच परास कितने के करते हैं अगर आप लोग पढ़े हैं वह आला कलास तो देख लीज़े उसी में से इतना सारा कोशन आ गया है यानि आप लोग model paper को एकदाम फाड के रख सकते हैं यह हमारा grantee है अगर आप लोग यहाँ पर बोल दीजे कि पढ़ाएं हैं वो आया है कि नहीं आया है एक बार आप लोग comment करके बता दीजे कि जो हम पढ़ाएं हैं वो आया है कि नहीं आया है आप लोग इमांदारी से बता दीजे हाँ सर जी आया है यह सर जी आया है बहुत बढ़िया एकदाम ऐसे ही बाबो आप लोग final board परिक्षा में 80 में से आप लोग क्या कर दीजे और 80 में से 40 एकदाम आप लोग फाट फूर के रख दीजेगा यह हमारा guarantee है अगला question यहाँ पर देखिए अगला question बहुत ही असान सा question पूछाए गया है कि निम्नांकित योगीक में कौन जल में बिले है यानि इसमें आपको बताना है कि कौन जल में घुल जाता है तो बाब अगला question यहाँ पर देख लिजेए अगला question यहाँ पर देखिए 49 नंबर question है कि अमलगम है अब इसमें से आपको बताना है कि अमलगम इसमें से कौन सा है तो बाबु जो अमलगम होता है यह किस से मिलकर बना होता है तो अमलगम में हमेशा क्या होता है पारा रहता है अमलग आंसर क्या हो जाएगा बिल्कुल इसे हो जाएगा बबू सभी कोशन हम आपको पढ़ा दियें कोई भी आपको टेंसन लेने का यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है अगला कोशन यहाँ पर दिखे कि निम्नांकित में से किसी धातू को जिंग सलफेट के बिलियन में ज ऑपर करता है यहाँ पे सी वाला आंसर क्या हो जाएगा बिल्कुल इस उजाएगा सभी कोशन हम आपको पढ़ा दियें इसमें कोई आपको दिक्कत होने वाला नहीं है यह भी कोशन हम आपको पढ़ाएं कि ओक्सीजन यूक्त रक्त को हिर्दै से सरीर के बिभिन भागों तक ले जाने वाली रक्त वाईनी है और यहाँ पर देखिए ऑक्सिजन यूक्त रक्त किसे कहा जाता है तो जो सुधरक्त होता है अब यहाँ पर आपको पता चल गया होगा कि सुधरक्त को कौन ढोता है बाबु सुधरक्त इसमें किसमें परिवहन होता है तो जो धमनिया होत कि रक्त में हलके पीले रंग के चीपचीपए द्राव को क्या कहते हैं तो रक्त में जो हलका पीला रंग के चीपचीपए द्राव होता है उसे क्या कहते हैं बबु पलाजमा कहते हैं कई बार ये भी हम आपको पढ़ाएं सी वाल आंसरी यहां पर बिल्कुल इसे हो जाएगा देखिए सभी पढ़ाया हुआ बबु कोसन हमारा आ गया है अग्दम बले-बले यहाँ पर लड़ गया है अगला कोसन देखिए अगला कोसन है कि किन पोधो की पतियों में पथिए इस्टुमाैटा उपस्तित होते है अब यहाँ पे आपको बताना है कि किन पोधों में इस्टोमेटा यहाँ पी क्या होते हैं उपस्तित होते हैं तो चलिए यहाँ पे जल्दी से आप लोग बता दीजे हैं कि किस पोधे में यहाँ पे जो पतियों में इस्टोमेटा होते हैं इस면गि P, seven पाई जाता है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, B वाला आंसर बिलकुल इस भी हो जाएगा, अब यहाँ पर देखें, यह कोश्ण हम आपको कई बार पढ़ाए हैं, कि Kid One की किरिया किस में पाई जाती है, तो बाबू, Kid One की किरिया किस में होती है बाबू, तो देखि अगला कोशन यहां पर पूण बिक्सित अंडासे कहलाता है अब यहां पर पूण बिक्सित अंडासे होता है वो बाबु क्या कहलाता है तो जो पूण बिक्सित अंडासे होता है वही क्या होता है वही क्या होता है बाबु फल में बदलता है आपको कई बर बता हैं कि फल बबु जो होता है ये फल में बदलता है तो पुण बिक्सित अंडा से क्या कहलाता है बबु फल कहलाता है इससे आपको याद रखना है बी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल इसे हो जाएगा अगला कोशन देख लिजें अगला कोशन है 57 नंबर की निमनिलिकित में से कौन से पौधे का परकास संसलेसी इकाई है अब हमें आपको बताये थे कि पौधों में कौन परकास संसलेसी अंगक होता है ये हम आपको कोशन बताये थे नहीं भी स्वासे तो पिछला आप लोग वीडियो उठा के देख लिजेगा कि पेन पौधों में परकास संसलेसी अंगक क् अगला कोशन देख लिजीए, अगला कोशन है की अनडोत सर्जन का कारण है, अब यहाँ पे आपको बताने की जो अनडोत सर्जन होता है, इसका कारण क्या है बबु?」 एले चार्मोन है क्या है बाबू एले चार्मोन के कारण से होता है बी वाला आंसर बिल्कुल ही से हो जाएगा और इस्तरियों में अंडासे की संख्या कितनी होती है ये भी हम आपको बता है इस्तरियों में अंडासे की संख्या कितनी होती है ये दो होती है इसे आपको याद अगला कोशन देख लिजिए, अगला कोशन बाबू ये भी हम आपको पढ़ाएं, अगर जो बचे हमारा इमंदार स्टुडेंट होगा, वो सभी कोशन यहाँ पे बना देगा, यह हमारा गरांटी है, अब यहाँ पे आपको बताना है कि निमनलिखित जियो में से किसमे अल ल इस्ट में किसके द्वारा होता है, मुकलन के द्वारा होता है, यह हम आपको पढ़ा चुके है, अगला कोशन देख लिजे, अगला कोशन यहाँ पे 60 नमर की प्राकिर्टी में ऑक्सिजन का संतुलन कैसे बना रहता है, बबू यह 10 बार से, हम इमांदारी से यहाँ पे ला आनसर क्या हो जाएगा बिल्कुल इसा हुला कोशन देख लिजे, अगला कोशन है यहाँ पे 61 नमर की पाचन निमने लिखित में से कौन सी रस की भूमी का होती है, अब दिखे जब हमारा शरीर में भोजन पचता है तो उसके पाचन में कौन सी रस की घूमी का होती है ब यहाँ पर दिखे कोसन पूछ रहा है कि ट्रिपसिन एंजाइम पाया जाता है अब यहाँ पर आपको बताना है कि जो ट्रिपसिन एंजाइम है यह कहां से निकलता है तो यह भी हम आपको बताये थे बाबु जो ट्रिपसिन एंजाइम है यह अगनायासे से निकलता है इसे answer क्या हो जाएगा बिल्कुल ही से हो जाएगा अगला question देख लिजे अब ये भी बावु हम आपको बता हैं अब ये मत बोलिएगा कि सर ये question नहीं बता हैं कि आहार नाल का सबसे लंबा भागे बावु कई बार हम आपको याद रखना है अगला कोशन देख लिजें ये भी कोशन हम आपको कई बर बता हैं कि भोजन की पाचन की किरिया कहां से सुरू हो जाती है तो जो भोजन की बाबु पाचन की किरिया होती है कहां से सुरू हो जाती है तो मुख से ही बाबु अपना जो मुख गुआ होता है इस कोसन को आप लोग बना दीजे कि निमनलीकित में से कौन सब यहाँ पर वसा है वो क्या करता है कि वसा पर पाचन करता है इसमें से आपको बताना है कि जो कौन है जो वसा पर पाचन करता है तो जल्दी से इसका आप लोग आनसर बता दीजे कि वसा पर पाचन कौन करता है वसा पर बना होता है और ये जो पारा बैगनी किरण होता है इसको ये च्छानने का कारे करता है तो बोल रहे कि ओजोन परत क्या है लवदायक है कि हानी का रख है बबू तो जो ओजोन परत है ये क्या है लवदायक है इससे आपको याद रखना है C वाल आंसर यहाँ पर बिल्कुल इस हो जाएगा सभी कोशन बबू हम यहाँ पर आपको बता दिये हैं अगला कोसन यहाँ पर देख लिजे अगला कोसन है 68 नंबर की निमनलिकित में से कौन फूल में नर पर जनन अंग है ये भी कोसन हम आपको कई बर बता हैं कि फूल का बबु नर पर जनन अंग कौन सा होता है तो फूल का नर पर जनन अंग कौन सा होता है बबु पुंकेसर होत अगला कोशन देखी ये कोशन बैंक का कोशन है और आप लोग 2011 का ये भी हम आपको बता देते हैं 2011 का अगर आप लोग कोशन बैंक स्वल्फ किजिएगा तो ये कोशन मिलेगा कि पौधे के स्वासन की किरिया में एक ADP टूटने के पस्चात कितनी उर्जा मुक्त होती है तो 30.5 किलो जूल परती मोल उत्पन होती है हम आपको पढ़ाए है तब यहाँ पर याद ही यहाँ पर एवला आंसर क्या हो जाएगा बिल्कुल ही से हो जाएगा अगला कोशन देख लिजे बच्चे यहाँ पर बोल रहा है कि सर तिरपन नंबर एक बार देख लिजे ठीक है कोई दिकत नहीं हम एक बार तिरपन नंबर को देख लेते हैं आपके लिए हम तो यहाँ पर कुछ भी करने के लिए त्यार है तिरपन नमबर ही question क्या है यहाँ पे आप लोग बता दीजे आप लोग क्या बताना चाहते तिरपन नमबर का यहाँ पे दिखें बोल रहा है कि किन पौधों में किन पौधों के पतियों में estomata उपस्दित होता है किस में होता है बबू angio sperm में जल्दी से आप लोग बताईए इसका right answer क्या हो जाएगा sir model paper download नहीं हुआ ठीक है video जैसे ही खतम होता है यहाँ पे हम आपको बताएंगे कि यहाँ पे आप लोग कहा से download करेंगे live हम यहाँ पे आपको download करके बताएंगे जल्दी से इसका आप लोग यहाँ पे आंसर बताईए कि तिरपर नंबर का आप लोग आंसर क्या कर रहे है यहाँ पे angio sperm होगा जल्दी से आप लोग इसका आंसर बताईए क्या होगा तिरपर नंबर अगर आप लोग बोल रहें कि अगला कोशन देख लिजे, अगला कोशन अब यहां पे देखिए, अगला अब हम लोग यहां पे आते हैं, अगला कोशन यहां पे हम लोग आते हैं, अपने नेक्स्ट कोशन पे, अब नेक्स्ट कोशन देखिए, यह आप लोग कोशन गलती मत किजेगा, यह कोशन हम आपको चिला चिला के बता हैं कि इथाईल एलकोहल किस परकार के स्वासन में बनता है तो जो बबू इथाईल एलकोहल होता है ये किस परकार के स्वासन में बनता है और स्वासन कितने परकार के होते हैं दो परकार के होते हैं ये हम आपको बताये थे पहला होता है वाईवी एस स्वा उपस्तित कौन सी कड़ी का है, स्वासन में गैसों का परियोहन में भाग लेता है, अब यहाँ पर आपको बताना है, कि रक्त में कौन सा वो कड़ होता है, जो क्या करता है, यानि ओक्सिजन को कौन धोता है बाबू, तो यहाँ पर देखिए, जो लाल रक्त कड़ी का होती है ये क्या करती है कि oxygen का वहाख होती है oxygen का ये क्या करती है ढोने का कारे करती है और जो स्वेत रक्त कड़िकाए है इसका क्या कारे है तो बाहर से जो हनिकारक जिवाडू आते हैं उनसे ये लड़ने का कोसित काम करता है और ये क्या होता है सरीर का सैनिक होता है और जो लाल रक्त कणिकाए होती इसके जीवन काल कितना होता है 120 दिन का होता है और इसका कितना होता है तो बारे से 20 दिन का इसका जीवन काल होता है इससे आपको याद रखना है और जो रक्त होता है रक्त कहां पे बनता है बबु बोन मेरों में बनता है तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है अगला कोसन देखिए 72 नंबर भी कोसन हम आपको बताये थे कि पादप का जो अपसिष्ट पदार्थ होता है वो कहां पे जमा होता है तो पतियों में भी जमा होता है छालों में भी जमा होता है नहीं इन में से सभी में बढ़ु जमा होता है। तो यहाँ पर क्या answer देना है? दी वाला answer यहाँ पे बिल्कुल इसे हो जाएगां पादप में बढ़ु जो अपस्ष्ट पदार्त होता है वो कहां पे जमा होता हैं। तो पतियों में भी जमा होता है, छालों में भी जमा होता है, और यहाँ पे कोशी का रिक्तिकाओं में भी होता है, यानि इन में से सभी में बबु जमा होता है, यहाँ पे D यानि All क्या हो जाएगा, आपका बिल्कुल Right Answer हो जाएगा, अगला कोशन देख लिजे, अगला कोश रास नली होता है जो निगलने वाला नली होता है इसमें कोई भी एंजाइम नहीं निकलता है यहाँ पर B वाला आंसर क्या हो जाएगा बिलकुल ही से हो जाएगा जो आपका सेंटप ईगजाम हुआ था उसी में से यह कोशन एकदम हुबहु उठा के डाल दिया गया है कि मुत्र की सांदरता की उपस्तिती निर्भर करती है तो ADH पे निर्भर करती है इससे आपको याद रखना है यहाँ पे B वाला आंसर क्या हो जाएगा बिल्कुल इसे हो जाएगा अगला कोशन देख लिजेए अगला कोशन यहाँ पे है यहाँ पे 75 नंबर भी कोशन हम आपको कई बर बता है कि कौन सा हार्मोन पौधो में ब्रिधी से सम्मंदित नहीं है तो इसमें बबु ब्रिधी हार्मोन कौन होता है ओक्जीन होता है आपको पता है जिब्रेलीन होता है यह हम आपको बताय थी कि ब्रिधी हार्मोन ओक्जीन होता है जिब्रेलीन होता है और साइटो काइनीन होता है लेकिन जो एपसीसी कामल होता है ये क्या करता है तो ये पेण पोधो का ब्रिधी रोधक हार्मोन होता है ये क्या करता है कि पेण पोधो की पतियों को जड़ा देता है विलगित कर देता है इसे आपको याद रखने हैं दी वाला आनसर बिल्कूल index हो जाएगा अब यहां पे आप लोग answer बताइए यहां पे 76 नमबर कोसेन हैं कि मानोव हिर्दे किस तंत्र का भाग है अब यहां पे आपको बताने हैं कि जो मानोव हिर्दे हैं ये किस तंत्र का भाग है, पाचन का नहीं है, पाचन का तो लीबर होता है, स्वासन का बाबु फेफडा होता है, और उत्सर्जन का क्या होता है, हमारा व्रिक होता है, जो व्रिक होता है, ये क्या करता है, उत्सर्जन से समंदित होता है, लेकिन जो हमारा हिर्दय होता है, य इस का करता है तो यह जो रक्त होता है यानि जो हमारा खून होता है इसका यह क्या करता है परियोहां करता है आपको यहाँ पफा工作 पता होना चाहि करता है यह हम आपको पढ़ा थे अगला कोशन देखिए बाबु यह भी हम आपको कई बार पढ़ाएं आगला कोशन देखिये बाबु यह भी हम H12 और O6 होता है जिसमें Peanut का Πरमाड ऑच्झ होता है Hydrogen का परमाड ऑच्झ होता है और Oxygen का परमाड ऑच्झ होता है बव ये पढ़ाये हैं कि नहीं पढ़ाये आप लोग एकदम इमान से बोलेगा है इकदम आप लोग यहाँ पर दिल से बोलेगा कि यहाँ पे यह हम आपको पढ़ाए हैं कि नहीं कि गुलुकोज में कार्बन के परमाडु संग के कितने होते हैं तो कार्बन के 6 होते हैं बी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही से हो जाएगा बहुत बढ़ियां अगला और आज का यहाँ पे अंतिम कोशन देखिए उसके बाद हम यहाँ पे आपको बताएंगे कि कैसे अब सब्जेक्टिव कोशन का बार ही है धुआ धुआ करने का असी नमबर कोशन देखिए कि मस्तिक्स में अनैक्षी किरिया को नियंतरित करता है तो बाबु जो मस्तिक्स होता है जो अनैक्षी किरिया होता है इसको नियंतरित कौन करता है तो मेडूला अब लिगेंडा करता है इसे आपको याद रखना है यह वाला आंसर बिल्कुल ही लिखे आप लोगों के पास फिजिक्स का नोट्स होगा आप लोग देखिएगा पहला ही कोशन है ये कि चुमबके छेतर रिखाओं के आपको दो गुंड लिखना है तो जो चुमबके छेतर रिखाएं होती है उतरी धुरू से निकलती है दक्षिडी धुरू में परवेस करत होती है और जो चुमबके छेतर रिखाएं होती है ये एक दूसरे को क्या करती है कभी नहीं कारती है आपको पता है ये नोट्स में ही हम आपको दे दी है ये कोशन सभी हम आपको नोट्स में दे दी है उसके बाद यहां पर बोल रहा है कि बायो गैस सहिनांतर क्या है तो ब आप होता है बबू ये अचर होता है सभी कोशन बबू काफी इजी इजी है अब यहाँ पर दिखे वायू में प्रकिर्णन तरंग की लंबाई किस पर निर्भर करती है यह हम आपको बता देंगे और नोट्स में बबू यह भी आप लोग कोशन देखिएगा जो हम आपको नो जाक में यहाँ पर पढ़ाई वाला नहीं करते हैं यहाँ पर देखिए आप लोग यह भी कोशन देखिएगा कि आख की समंजन छमता से क्या तत्पर है यह कोशन हम आपको नोट्स में दिये हैं कि नेतर की समंजन छमता क्या है यह हम आपको दिये हैं और उसके बाद दिख इसमें आपको कीतना बनाना है, सबसे पहले आप लोग ये समझ लिजे, कि एक से लेके यहाँ पे 8 तक क्या दिया गया है, एक से लेके 8 लगूतर ये प्रशन दिया गया है, 4 इसमें से बनाना है, तो देखिए पहला ये बना लिजेगा, दूसरा ये बना लिजेगा, ये नोट्स दिये हैं इसमें ये कोसन नहीं है एक बार आप लोग बोल दिजे और जो भी बच्चा गुरूप में नहीं जोड़ा है बोल रहे हैं बच्ची गुरूप में जोड़ने के लिए तो रुख जाएए हम यहाँ पे लिंक पिन करते हैं उसके बाद हम आपको बताएंगे कि आप लोग ओफिसियल मोडल पेपर आप लोग कहां से डाउनलोड कर सकते हैं देखिए कितना मस्त मस्त कोसन एकदम लड़ गया है अब इसका हम लोग आते हैं अब देखिए यहाँ पे पांच नमबर वाला कोसन लड़ गया है कि दिष्ट धारा और परत्यावरती धारा म अंतर यह हम आपको दिये थे 60 जिस दिन हम आपको अबजेक्टिव कोसन पढ़ा रहे थे उसी दिन का बाबु यह बात है ज्यादा दिन का यह बात नहीं हुआ है अभी उसी दिन का बात हुआ है तो जो भी बच्चे नोट्स हमारा डाउनलोड नहीं करते बाबु और जगे जाएएगा तो नोट्स का आपका पैसा लेगा मोटा मोटा आपसे पैसा लेगा और कितना पैसा लेगा आपको पता है 240 रुपया लेगा या 199 रुपया आपको नोट्स का ही यहाँ पे लेगा लेकिन हम आपको नोट्स देते हैं बिलकुल हम आपको फिरी में देते हैं देखि कि कहां आपको यह कोसन है वह हम आपको यहाँ पर लाइव आपको दिखाएंगे नोट्स में लेकिन अभी तक आप लोग जो भी लड़के हैं लड़के अगर हैं तो वह आप लोग क्या कर दीजें गर्फ में यहाँ पर जूड़ जाईए हम यहाँ पर लेकिन अगर जो भी बची यहाँ पर लड़कें इनको हमआरे नंबर पर लिक देते है नमबर यहाँ पे लिख देते हैं, नमबर आप लोग नोट कर लीजिए और आपको क्या करना है, नमबर पे बोलना है, कि सर हमें WhatsApp गुरूप में जोड़ देजे, हम आपको WhatsApp गुरूप में जोड़ देंगे और इसका ये नहीं है कि हम आपको बबु सब्जेक्टिब का यहाँ पर आपको नहीं बताएंगे और यहाँ पर दिखें उभै धर्मी ओक्साइड भी हम आपको बताएंगे कि उभै धर्मी ओक्साइड क्या है और उसके बाद दिखिए और ये भी कोसन हम आपको बताए हैं कि जिंक को आईरन सलफेट के बिलिया में डालने पर अभी किरिया को लीख हैं ये भी हम आपको बताए हैं ये भी हम आपको नोट्स में दिये हैं अब यहाँ पर दिखे ये भी हम आपको बताए थे कि संचारण से क्या होता है संचारण क् सराब पीने से आदमी पर क्या परभाव पड़ता है तो वह जब आदमी सराब पीता है तो क्या होता है उसका लीबर कम जोड़ हो जाता है और पिलिया रोग हो जाता है और आने वाले समय में अगर अधिक वह सराब पीएगा तो उसका क्या हो जाएगा लीबर यहाँ पर किंदू की किरिया क्या है है हम आपको बता दी है कि za isolation की किरिया में chloroplast में क्या होती है यह हम आपको बताएं जो chloroplast होती है बाबु यह क्या करती है तो यह क्या करती है सूर्य की परकास को आपको स्वसर कर दिये यह सभी कोशन बाबु हम आपको पढ़ा दी है पूरा अगर आपको यह पढ़ा दिये हैं परलास हम आपको notes भी दिये हैं लेकिन अभी हम आपको physics का notes डाउनलोड करके दिखाते हैं और इसका subjective भी बाबु एकदम पूरा details में हम आपको बताएंगे तो अगर आपको notes डाउनलोड करना है तो आप लोग notes कैसे डाउनलोड कर सकते हैं देखते हैं यहाँ पर मैं screen छोटा किये हुए हैं अब यहाँ पर देखते हैं कि हमारा यहाँ पर देखते हैं कि notes डाउनलोड हो रहा है कि नहीं यहाँ पर sin 2 करते हैं अब यहाँ पर आते हैं हम लोग देखते हैं कि screen पूरा दिखाई दे रहा है कि नहीं यहाँ पर हम आपको notes और PDF डा AWS बस आपको Ask Class लिख के सर्च कर देना है जैसे आप लोग सर्च कीजेगा यहाँ पर देखिए Ask Class लिखा हुआ आ जाएगा इसी पर आपको क्या करना है क्लिक करना है जैसे आप लोग क्लिक कीजेगा देखिए यहाँ पर Metric Official Model Paper जारी 2023 Metric Model Paper जारी मातर एक क्लिक में डाउनलोड करें तो इसी पर आपको क्या करना है क्लिक करना है जैसे क्लिक कीजेगा यह खोलने वाला आ गया बाबू यही बच्चे गलती करते हैं नहीं खोलते हैं बाबू का डाउनलोड नहीं होता है तो इसे आपको क्या करना है खोल लेना है खोल लिजेगा तो ये फिर दुबारा नहीं आएगा इसको क्या करना है बावु आपको एक बार बैक दबा देना है कट जाएगा फिर आपको क्या करना है इसी फोटो पे आपको क्लिक करना है जैसे आप लोग क्लिक किजेगा ये पो लोग model paper पढ़िएगा तो यहाँ देखा गया model paper और यहाँ पर download link तो science वाले की link पे आगया आप लोग click किजेगा link पे तो यहाँ पर science का model paper यहाँ पर open हो जाएगा आख के सामने हम आपको यहाँ पर download करके दिखा रहे हैं यही यहाँ पर model paper था आप लोग देख सकते हैं कि न डाउनलोड कर लेना है अब चलिए हम आपको बताते हैं कि जो हम notes दिये हैं उसको आप लोग कैसे डाउनलोड किजेगा तो model paper सबसे पहले आप लोग डाउनलोड कर लिजेगा अब आपको सबसे नीचे आना है सबसे नीचे आप लोग आईएगा education का यहाँ पर मिलेगा और य class 10th physics notes PDF दाउनलोड यहाँ पर लिखा गया कि class 10th physics का यहाँ पर notes PDF डाउनलोड तो इस notes PDF पर आपको क्लिक करना है जैसे आप लोग click किजेगा यहाँ पर लिखा गया समपूर्ण फिजिख Dкоеना, physics का समपूर्ण notes, आपको यहाँ पर नीचे आना है नीचे आयेगा यहाँ पर और पहला ही कोशन आपके model paper में है, वो 2 good बोला था लिखने के लिए, लेकिन हम यहाँ पे 4 गुण यहाँ पे आपको लिख के दिये थे, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, जल्दी से एक बार आप लोग देख लिजे, यहाँ पे 4 गुण बोला था लिखने के लिए, लेक नोट्स में यहाँ पे की समय्यन चमता, यानि नेतर की समय्यन चमता क्या काते हैं, यह भी आपसे पूछा गया था, कि आपरतनां क किसे कहते हैं, इसका सुत्र लिखë, सुत्र भी लिखा गया है उसके बाद देखिए यहाँ पे आंक का यहाँ पे नेतर का समझन चमता आएगा आप लोग थोड़ा सा वेट कर लिजे यहाँ पर देखिए उतर लेंस और उतर लेंस यहाँ पर देखिए परकास का यहाँ पर है और उसका यहाँ पर देखिए यहाँ पर मिलेगा बाबू नेत्र की समझन चाहरे किया नेत्र लेंस द्वारा परकास की कर्मो को मोड़ने की Jungत्र लेंसकी यहांपे चाहरे की थेल लेकिन इह है फिर्ज यहांपे रामभानबॡ साबित होने वाला है कि दरगया अभी यहां पे नहीं दिखाए procedureども भोड़ारा तक होने घर दिखा किया है तर द्षोरह को बता थे कि नेत्र-दोरा परकास की कीज़नों को मौण τो को किया कहते हैं इस में होगा इसमें जुरूर होगा यहां पर आप लोग देखिएंगा आप लोग को यहां पर मिल जाएगा आप प्रतिनान खे पानी आप एक्षी का प्रतिनान खे पिरिज्म है Прकास का word भी छे पढ़ है lens की lens किसे कहते हैं और lens हो गया lens ओतर lens को अभी सारी lens lens की छहमता क्या है यहाँ पर नेतर की समझन छहमता इसमें होना चाहिए इसी में होगा बाबु आप लोग डाउनलोड कर लीजे इसी में होगा 100% होगा अगर नहीं भी होगा तो हम आपको यह पढ़ा चुके हैं यह नहीं कि हम आपको नहीं पढ़ाएं आपको क्या करना है यहां से डाउनलोड कर लेना है और जितने भी बच्ची यहां पे बोले थे कि इसमें 2-4 पोशन छूट गया है तो उसको भी दे देंगे बबू आपका बिलकुल यह फ्री वाला क्लास है बबू हमारा जो क्लास होता है आपसे एक भी रूपिया नहीं लिया जाता है अब देखिए जो हम आपको मैत पढ़ाएं बबू इतना मैत में हम आपका मेहनत किया है अब देखिए आप लोग अगर पढ़ियेगा तो बोलियेगा तो हम यहाँ पर 10 बजे आपका मैत यहाँ पर solve करवा देंगे math का भी solve करवा देंगे कल social science का भी solve करवा देंगे hindi का भी solve करवा देंगे Sanskrit का भी solve करवा देंगे Non Hindi का भी यहाँ पर solve करवा देंगे और क्या करना है बबू एक बार हम पे भरोसा रखना है एक बार आप लोग बोल दिजे कि हम पे भरोसा है कि नहीं Sir Bailoo जी का note दे दिजे Sir Bailoo जी का note दे दिजे बिल्कुल दे देंगे बबू और 100% यहाँ पे लड़ेगा यह हमारा guarantee है यह नहीं है देखिए objective पढ़ाये थे आपके सामने objective कोशन है बबू बिहार बोड का model paper का सामने objective है और आप लोग एकदम बना दिजेगा तो उसमें कम से कम आप लोग 75 पलस कोशन आप लोग बना दिजेगा एक बार आप लोग बता दिजे कि भरोसा है की नहीं आप लोग लिग दिजे कि जी सर जी भरोसा है इतना अगर आप लोग लिग देते हैं तो हमारे लिए काफी है बाबू और जो पढ़ार है बस आपको क्या करना है पढ़ लेना है एक बार आप लोग बोल दिजे कि जी सर यहाँ पर भरोसा है कि नहीं है बिनोद कुमार बहुत ही बढ़ी है एक बार आप लोग बता दिजे भरोसा है कि नहीं या 10 बजे फिर आ जाएंगे लाइब आपको पढ़ाने के लिए अगर आप लोग पढ़िएगा तो सोसल साइन्स या मैथ दोनों किसी एक को हम यहाँ पर भी सॉल्व करवा देंगे अगर आपको 10 बजे जूड़ना है तो अगर आपको 10 बजे जूड़ना है तो एक बार बोल यहाँ पर 10 लिख दीजे हम आपके लिए हाजिर हो जाएंगे बाबू एकदाम हाजिर हो जाएंगे कहीं भी रहेंगे एकदाम हाजिर हो जाएंगे नो सर जियानी अब आपको सुबह में पढ़ना है बहुत ही बढ़िया कोई दीकत नहीं हम आपको बाबू सुबह में पढ कोशन मिलेगा आपको कहीं से भी नोट्स करीदने की जुरूरत नहीं है और आने वाले वाले समय में हम आपको अब्जेक्टिव का भी नोट्स देंगे बस जो कलास होता है आपको करना है कलास कब खोता है तो सुब़ donn Од सबRE 5.50 बजे होता है आपका कोशन मैत का सब्जेक्टिव चेटरवाई चल रहा है उसके बाद देखिए यहाँ पे साम में पांच बज़े चल रहा है साम में पांच बज़े वायरल कोशन होता है और वायरल कोशन पेपर का 100% कोशन आपके फाइनल बोड परिक्षा में लड़ जाएगा और साड़े आठ बज़ कि आप लुग 480 पलस नमबर ला सकते हैं यह हमारा गरांटी है तो चलिए मिलते हैं सुबह साड़े पांच बज़े वाली कलास में तब तक अपना ध्यान रखिए मनलाग के पढ़ाई किजिए टेक केरेंड बाएं